पुलार मोदी जी की है यहां से सांसाची जीतेंगे सडक की नाम पे एक गड़ा मात्र था तो किस बात पे गड़बंदन गड़बंदन 15 साल से वो बस्ती में ही नहीं आते थे आज के समय मोदी जी और हरीज जी के नेत्रित में प्रते घर में राशन जा रहा है प्रतिव्यक्ति पांच यूनिट राशन हर घर में पहुंच रहा है परला भारी मोदी जी का है और प्रधान मंतरी बनना ताय है श्रीराम की नगरी आयोध्या से महस 75 किलोमीटर दूर उत्तर प्रधेश का बस्ती लोकसवा सीट जहां समाजवादी पार्टी का अब तक खाता तक नहीं खुल सका है तो कॉंग्रिस को 40 साल से अपनी पहली जीत का इंतिजार है क्योंकि 1990 के बाद से यहां पर जीत बीजेपी और बस्ता के बीच में ही हो रही है लेकिन इस बर क्या है जनता का मूट उसे भापनी के लिए रिपब्लिक भारत समभादाता स्रिष्टी पांडे ने बस्ती की जनता से बात की और बस्ती के रण में उनका मत किसके साथ है ये सवाल भी पूछा तो लोगसभा चनाल तो हजार 24 को लेकर लगतार आप देख पा रहे हैं कि किस तरीके से जो कैंपेरिंग है उसकी शुरुबात जोर शोर से शुरू हो चुकी है चाहे वो हम बीजेपी की बात करें या गड़बंदन की बात करें दोनों की तरफ से लगाता है जोर लगा जा रहा है जमीन पर अपने आपको मजबूत करने के लिए और इसी बीच आप रेपाब्लिक भारत की टीम बस्ती पहुँच चुकी है आपको बता दे कि आयोध्यार नगरी यानि कि राम की नगरी से जुड़ा हुआ बस्ती महज एक घंटे का रास्ता है यहां से राम का धाम और यहां की इलाके की लोग आखरकार इस चुनाओ को लेकर क्या कुछ सोच रहे हैं क्या उनकी विचार धारा है किस तरफ उनकी लहर जाने वाली है किन मुद्दों को लेकर वोट करने बाले है बीजेपी की ओर से एक बार फिर से हरीश दिवेदी पर भरोसा यहां पर जताया गया है जनता उपर कितना भरोसा इस बार कर पाएगी क्या वो हैट्रुक लगा पाएंगे यह बड़े सवाल है जिसका जवाब हम यहां की जनता से ही लेने वाले हैं यह तमाम लोग है जो बस्ती के रहने वाले हैं उनसे हम शुरबात करते हैं बाचीत करने की सर आप से जानना चाहेंगे क्या भरोसा एक बार फिर से जनता करने वाली है अरीज दिवेदी जी पर या फिर समाज़ादी पाटी और बस्ता की जो केंडिडेट मैदान में उत्रे हैं उनका कोई ठकर दिखरा है देखे मैडम जिस तरीके से देश के सस्वी परदान मंत्री नरेंद्र मोधी जी के नाम की और उनके काम की आधी जो पूरे देश में चल रही है तो बस्ती भी उससे अच्छूता नहीं है और मैं यह कह सकता हूं जिस तरीके से 24 गंटे समरपड भाव से देश की सेवा नरे मैं हरी दिवेदी जी 24 गंटे बस्ती जी लेकर विकास के लिए समरपित रहते हैं तो निस्टि दoruब से मैं कह सकता हूं कि बस्ती में हरी दिवेदी की आधी चल रही है और सिसुने कि बार जंता बस्ती में कुछ लोगों से बात करके ये पता चला कि बस्ती में हवा बिजेपी की है मोदी और योगी के कामका डंका बश रहा है तो इस्थानिये लोग सांसद हरीश दिवेदी के काम से खुश है क्या लग रहा है किसकी लिए लार मोदी जी की है यहां से सांसद जी जीतेंगे इसमें कोई टककर नहीं दे सकता है क्या कुछ दो चार काम गिराएंगे सांसद जीतेंगे हम लोग उनके साथ में है राममंदिर का प्रभाव पढ़ने वाला है क्या आपको लगता है क्योंकि बगल में ही राममंदिर है और ये बड़ा मुद्दा रहा जिसे बीजेपी ने कहा कि हमने करके दिखाया क्या कुछ प्रभाव मुझे तो ये नहीं पता मैं कि आप इससे पहले बस्ती आई है कि नहीं लेकिन जो लोग भी इससे पहले बस्ती आये होंगे उनसे आप अगर जवाब सवाल करेंगी तो पता चलेगा कि कितनी खराब सड़के आज आपको इतनी दूरी आने में कम सकम आधे गंटे से 40 मिनट लगा होगा कहीं कोई ब्रेकर नहीं है सीधे गाड़ी चली आती है तेजी से यहां के आम जन्मानस भी वाचनाले में जो छात रहें इतना बड़ा वाचनाला हमको लगता है पूरे उत्तर प्रदेश में कहीं आराम से आमजन मानस को सुभधा हो रही है रही बात राम मंदिर की तो राम मंदिर राम नौमी है राम नौमी के दिन प्रभू स्री राम आधर्णी मानी मोदी जी को हमारे बहुत ही आधर्णी सांसत स्री हरीजदी वेदी जी को अपना पूरा आशिरवात देंगे और बस् कि आम मूलभू समस्याओं को उठाएंगे ठीक है क्या लगता आपको गड़बंदन को मौका इस बार नहीं देने वाली बस्ती की जनते गड़बंदन को मौका किस बात पर दे गड़बंदन 15 साल से वह बस्ती में ही नहीं आते थे उनके भतीजे वह अपने भतीजों को कप्तानगन से कोई एक प्रकार की मूल भूत सुवधाय उन्होंने उपलब नहीं कराई अपने कप्तानगन विदानसभा में चाहें बस्ती कबिनेट मिनिस्टर किसी बात पर उनको गड़बंदन पर वोट देगा कोई क्या बाब भरोसा जताएंगे इस बार फिर से किस पर पराबर बिजली आ रही है तो और सुर अच्छा ब्रवस्ता जो है यहां गुंडे गीरी कम हो गई है बस्ती के लोग चार जून से पहले ही अपनी पसंद को साफतोर पर जग जाहिर कर रहे हैं अपना विश्वास मोधी सरकार पर जता रहे हैं अब इन बाबा को भी सुन लीजिए किस तरह एक एक कर विकास की रफतार को उंगलियों पर गिनवा रहे है अब बताएगा चाचा क्या लग रहा है कौन जीतेगा इस बार किसका पलड़ा भारी लग रहे है विकास के माध्यम से जहां से देखा जाए अगर हजारों किलोमेटर बस्ती की बात होती है तो लाखो करोनो मीटर जो है पूरे देश की बात होती है मोधी जी ने ऐसा काम कर दिया है कि सुरंग से पाइलट जो है सुरंग से ट्रेन चला दिया है और ऐसा करना भारती इतिहास में किसी भी प्रधान मंत्रे ने ऐसा नहीं किया अबी तक जिस तरह लोग अपना मूट जाहित करते दिखे उससे साफ है कि बस्ती की जनता विकास देखती है जो उनके मुद्दो पर खरा उतरता है वही दिल्ली में संसर भवन पहुशता है युवा किस तरफ जा रहा है अगर बस्ती के युवाओं की बात सही पूचे तो युवा जो हमारे सब साथी हरिश दिर्विदी सांसर जी के साथ चल ला है जुवाओं के लिए कितना काम किया है बहुत काम किया है जैसे आप देख लेजिए हमारे गवरा में पंडित दील दयाल उपाद धाय का वो बना हुआ यह सांसर जी की दिन है यह स्टेडियम देख लेजिए पॉलिट टिकनिकी स्कूल देख लेजिए बहुत कुछ सांसर जी ने किया है हमारे बास्ती में जी रोजगार को लेकर अगर देखा जाए तो क्या विपक्ष रोजगार का मुद्दा उठाता रहा है रोजगार विपक्ष का तो काम ही है मुद्दा उठाना लेकिन हमारे सांसर जी हर जगा मेला लगवाते हैं रोजगार मेला कई लोग का सनक्षन हुआ है तो युवा इन्हीं के साथ जाएंगे जी तो युवाव का साथ मिल रहा है इधर भी कुछ लोग है उनसे भी हम बात करते हैं सर आप लोग बताईएगा क्या टककर कुछ है यहां पर या फिर क्या लग रहा है क्लीन सुई पर टक वो घर में नहीं पहुंचता था आज के समय मोदी जी और हरीज जी के नेत्रित में प्रते घर में रासन जा रहा है प्रतिव्यक्ति पांच यूनिट रासन हर घर में पहुंच रहा है यह नरिन मोदी की देन है हरीज दिवेदी की देन है इसाम जंता की देन है जिसने मोदी के भी सांसद रहे सपा के भतीजे सांसद रहे उनका पांस साल किसी ने चहरा तक नहीं देखा था आज के समय में हमारे सांसद को आप निकलेंगी यहां से और पीछे जनता मिलती हुई जाएगी यहां से लेके और पूरा बॉर्डर तक यह रीजद्वेदी की ताकत है जनता पिषने और यहां से लेक Legg ने लोग खड़ी हैं उनके साथ उनके काम आइसे हैं कि लाखो लोक सांसद खेल महाकुम में लाखो बच्चे पूरे बस्टी जिले से प्रतिभाग करते हैं उसमें से कितने बच्चे राष्टी अस्तर पर गए हुगे साहीं का उनहें सपोर्ड मिला वो खेलना है आजराश्टी अस्तर पर ये सांसत खेल महाकुम और हरीश दुएदी की देन है इसी बस्ती जिले में इंजिनिरिंग कालेज से लेके युवाओं को धरातल से जोडने की बात करें या फिर युवाओं के लिए चाहे वो उनिवस्टीस हो चाहे वो विशुविद्याले हो चाहे वो पढ़ाई को लेकर लाइब्रेरी भी यहाँ पर उसका निर्माण किया गया उसकी बात हो या फिर मेडिकल की विवस्था हो किसा वीजे साचन के साथ स्रुश्री पांडेय रेपबलिक भारत बस्ती